भारतीय टीम इन दिनों दक्षिण अफ्रीका का दौरा कर रही है। T-20 सीरीज समाप्त हो गई, वर्तमान में वनडे मुकाबले जारी हैं। इसके बाद दो टेस्ट मुकाबले खेले जाने हैं। ऐसे में दक्षिण अफ्रीका में भारतीय टीम का एक बहुत बड़ा दल पहुंचा हुआ है। हालांकि इस दौरान कई खिलाड़ियों को रिप्लेस भी किया जा रहा है। टेस्ट मुकाबले में अब ईशान किशन ने अपना नाम वापस ले लिया है। बीसीसीआई की तरफ से जारी बयान के अनुसार यह बताया जा रहा है कि ईशान किशन ने निजी कारणों से टेस्ट मुकाबले से नाम वापस ले लिया है। इधर वनडे मुकाबले में Deepak चाहर टीम से बाहर हो गए हैं। ऐसे में Bihar के लाल आकाशदीप को टीम के साथ जोड़ा गया है। आपको बता दें कि Deepak चाहर अफ्रीका जाने से मना कर रहे थे। हालांकि उन-, उनका नाम टीम के साथ था तो लगा कि तब तक मामला बन जाएगा, लेकिन आखिरी समय तक Deepak जाने में असमर्थ दिखे। ऐसे में उनका नाम टीम से बाहर हो गया। Deepak की जगह अब Bihar के लाल आकाशदीप का नाम शामिल किया गया है। Deepak ने घरेलू क्रिकेट में कमाल की गेंदबाजी की है। उन्होंने first class cricket में 25 मुकाबले खेले, जिसमें 90 विकेट अपने नाम दर्ज किए। इस दौरान उनका economy कमाल का रहा है। उन्होंने महज तीन दशमलव जीरो छः की economy से रन खर्च किए हैं। वहीं List A मुकाबले की बात कर लें तो 28 मुकाबले खेलने का मौका मिला, जिसमें 42 विकेट अपने नाम दर्ज किए। इस दौरान उनकी economy चार दशमलव आठ दो की रही है। इस दौरान उनका best bowling spell 6 रन खर्च कर 3 खिलाड़ियों को अपना शिकार बनाया। T-20 घरेलू मुकाबले की बात कर लें तो 41 मुकाबले खेले, जिसमें 48 विकेट अपने नाम दर्ज किया। इस दौरान इनकी best bowling spell 35 रन खर्च कर 4 खिलाड़ियों को अपना शिकार बनाया है। इस खिलाड़ी ने बल्लेबाजी करते हुए भी रन बनाए हैं। ऐसे में यह खिलाड़ी भारतीय टीम में पुछल्ले बल्लेबाजों की भूमिका निभा सकता है। ऐसे में जिन लोगों के मन में यह सवाल चल रहा होगा कि आखिर आकाशदीप को ही टीम में क्यों चुना गया, तो उसका एकमात्र फैक्टर है इनका गेंदबाजी, जो कि घरेलू क्रिकेट में शानदार रही है। साथ ही साथ पुछल्ले बल्लेबाज के रूप में रन भी बनाया है। First class cricket में तो एक अर्धशतक भी इनके नाम दर्ज है। आकाशदीप के अगर हम ipl करियर को देखें तो वह भी शानदार रहा। कोहली की टीम के लिए गेंदबाजी करते हैं। इन्होंने अब तक 2 सीजन में गेंदबाजी किया। 2022 में उन्हें 5 ओवर गेंदबाजी करने का मौका मिला, जिसमें 5 विकेट अपने नाम दर्ज किया। वहीं 2023 के ipl में इन्हें 2 मुकाबले खेलने के मौके मिले और 1 विकेट अपने नाम दर्ज कर लिया है। अगर आकाशदीप का भारतीय टीम में डेब्यू होता है तो उनकी गेंदबाजी पर हर किसी की निगाह होगी, क्योंकि Bihar के मुकेश कुमार इन दिनों भारतीय टीम की गेंदबाजी की जिम्मेवारी संभाल रहे हैं। ऐसे में आकाशदीप के ऊपर भी एक प्रेशर होगा। आकाशदीप Bihar के sasaram के रहने वाले हैं। आकाश का जन्म एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ और हम सभी लोग जानते हैं कि एक मध्यम वर्गीय परिवार का बच्चा अगर क्रिकेट में अपना करियर बनाता है तो उसके लिए कितनी परेशानियां होती है। आकाशदीप ने विपरीत परिस्थितियों में खुद को तैयार किया और आज भारतीय टीम में खेलने को तैयार है। इस दौरान इस खिलाड़ी ने अपना भाई, अपने पिता को भी खोया, लेकिन हार नहीं माना। इस, इस खिलाड़ी की सबसे बड़ी ताकत है घरेलू क्रिकेट। इन्होंने कमाल की गेंदबाजी की। आकाशदीप के चयन पर उनके गांव इलाके में खुशी की लहर है। आकाशदीप की मां अपने बेटे के चयन पर भावुक हो गई। उन्होंने बताया कि आकाश जब 16 साल का था तब उनके पिता रामजी सिंह की मृत्यु हो गई। आकाश बचपन से ही बेहतर खेलता था, जिले भर में उसका नाम था, लेकिन वह आगे नहीं बढ़ पाया। फिर आगे की करियर बनाने के लिए वह कोलकाता चला गया। कोलकाता में ही सबसे पहले क्रिकेट क्लब ज्वाइन किया और बंगाल की तरफ से रणजी खेलने लगा। फिर आईपीएल में खेलने का मौका मिला और आज वह भारतीय टीम में शामिल हो गया है। आकाशदीप के बारे में गांव के लोग बताते हैं कि उनका गांव से बहुत लगाव रहा है। जब भी मौका मिलता है गांव आते हैं और बच्चों के साथ क्रिकेट की नई नई तकनीक साझा करते हैं। ऐसे में यह पता चलता है कि आकाशदीप का गांव से भी बहुत लगाव रहा है। आकाशदीप के गांव के साथ पूरे जिले और प्रदेश के लोगों को खुशी है कि Bihar का बेटा दुनिया भर में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाने को तैयार है। हमारी टीम की तरफ से आकाशदीप को ढेरों शुभकामनाएं।